बिहार शिक्षक भर्ती का फॉर्म भरने की जो अंतिम तारीख थी वो समाप्त हो चुकी है। लेट फाइन के साथ 22 तारीख तक आवेदन कर सकते हैं। जो लोग अभी तक आवेदन नहीं कर पाए हैं, लेट फीस के साथ आवेदन कर सकते हैं। और अभी तक अगर हम बात करें कि आवेदन की संख्या कितनी हो चुकी है, तो शिक्षक भर्ती के लिए यहाँ पर 7.93 लाख ने किया आवेदन। इसमें से नियोजित शिक्षक कितने हैं, तो सिर्फ तिरसठ हजार नियोजित शिक्षकों ने भी आवेदन किया है। राज्य की सबसे बड़ी परीक्षा एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षक भर्ती के लिए बिना शुल्क आवेदन की अंतिम, बिना लेट शुल्क यहाँ पे होना चाहिए था, विलंब शुल्क आवेदन की अंतिम तिथि बुधवार शाम पाँच बजे तक खत्म हो गई है। विलंब शुल्क के साथ आवेदन करने का मौका 22 जुलाई तक है। कक्षा पाँच तक के शिक्षक में एक पद के लिए नौ अभ्यर्थी, कक्षा नौ और दस में दो गुना और ग्यारह और बारह में पद की तुलना में अभ्यर्थी कम है। वहीं विरोध की वजह से मात्र तिरसठ हजार नियोजित शिक्षकों ने आवेदन किया है। राज्य में नियोजित शिक्षकों की संख्या लगभग पौने चार लाख है। नियोजित शिक्षक बिना परीक्षा राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग कर रहे हैं सरकार से। इस मामले पर पिछले दिनों विधानमंडल के मानसून सत्र के दौरान राजधानी में प्रदर्शन भी किया गया था। मानसून सत्र के दौरान ही विधान परिषद में वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शिक्षक नेताओं से बात कर समस्या का समाधान निकालेंगे। तो अभी तक यहां पर 19 जुलाई शाम तक सात लाख तिरानवे हजार यानी लगभग आठ लाख कैंडिडेट ने फॉर्म भर दिया है। अब आठ लाख यहां पर सीटें होंगी जिन पर फाइट होगी, मतलब आठ लाख लोग यहां पर परीक्षा देंगे और 1500 से अधिक केंद्रों पर यह परीक्षा होगी। पटना से प्रकाशित खबर है, शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा राज्य के 1500 से अधिक केंद्रों पर होने की संभावना है। 16,000 पदों पर ही दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को मौका यहां पर दिया जा रहा है। बिहार लोक सेवा आयोग के माध्यम से चल रही नियुक्ति प्रक्रिया में करीब 16,000 पदों पर ही दूसरे राज्यों के अभ्यर्थी आवेदन देंगे। राज्य सरकार ने नियुक्ति में सभी राज्यों के लिए अभ्यर्थियों के लिए आवेदन को हरी झंडी दी है, लेकिन यह भी साफ किया है कि किसी तरह के आरक्षण का लाभ सिर्फ बिहार के स्थायी निवासी को ही मिलेगा, यानी अन्य स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो जनरल में काउंट होंगे। बट यहाँ पर एक थोड़ा सा कंफ्यूजन ये बन रहा है, आयोग ने क्लियर नहीं किया है कि जो महिला सीटें हैं, महिला सीटों को यहाँ पर जो रिजर्व किया गया है वो सिर्फ बिहार के लिए है या फिर अदर स्टेट के लिए है। अगर हम इन न्यूज़पेपर की बात करें तो ये कह रहे हैं कि किसी भी तरह का आरक्षण सिर्फ बिहार के स्थायी निवासी को मिलेगा। मुख्य सचिव ने तीन जुलाई को इस संबंध में जानकारी भी दी है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के पदाधिकारी बताते हैं कि कुल एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हुए हैं। इनमें से प्रारंभिक के लगभग अस्सी हजार पद हैं, उन्यासी हजार नौ सौ तैंतालीस पद हैं। इनमें से साठ प्रतिशत सीटें विभिन्न जाति समूह के लिए आरक्षित हैं, जो कि करीब अड़तालीस हजार होते हैं।
शेष बत्तीस हज़ार में पचास प्रतिशत महिलाओं के लिए है। तो इस तरह देखें तो सोलह हज़ार पर ही दूसरे राज्य के अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे जो अनारक्षित सीटें होंगी, यानी जो जनरल की सीटें हैं वो सोलह हज़ार हैं और वहीं पर अन्य स्टेट के कैंडिडेट जो हैं फाइट करेंगे। वहीं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के क्रमशः बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह और सत्तावन हज़ार छः सौ दो सीटें हैं। माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षकों के लिए एस्टेट माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है, लेकिन ये परीक्षा काफ़ी समय से नहीं हुई है। राष्ट्रीय स्तर पर सिर्फ सीटेट होता है जो कक्षा एक से आठ तक अर्थात प्रारंभिक शिक्षकों के लिए होता है। इस तरह देखें तो एस्टेट में जो राज्य से बाहर के अभ्यर्थी हैं वो इसमें भाग नहीं ले पाएंगे, है ना। जो आपकी उच्च स्तर की जो परीक्षाएं हैं उसमें अन्य स्टेट के लोग पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, ये भी यहाँ पर कहा जा रहा है। तो ये कहा जा रहा है कि जो राज्य के कैंडिडेट हैं वही पेपर टू के लिए यानी जो उच्च माध्यमिक की सीटें हैं उनमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे। विभागीय पदाधिकारी बताते हैं कि ये संख्या बेहद कम होगी। बिहार में नौकरियों में एससी को 16, एसटी को जीरो एक, ईबीसी को 18, ओबीसी को 12 और ईडब्ल्यूएस को 10 और महिला को तीन प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है। इससे पहले का भी डेटा इनके द्वारा प्रस्तुत किया गया है। अनारक्षित वर्ग में बिहार के बाहर के अभ्यर्थियों को देना है आवेदन। बिहार को छोड़कर अन्य राज्यों व राष्ट्रीय स्तर पर नहीं होता है स्टेट। 2012 के बाद विभिन्न स्तर के शिक्षकों के लिए लगभग एक लाख अड़सठ हजार पदों पर नियुक्ति का विज्ञापन जारी हुआ था, जिसमें बिहार के बाहर के अभ्यर्थियों को भी आवेदन करने की स्वतंत्रता थी। इसमें दूसरे राज्यों के चौंतीस सौ अभ्यर्थी नियोजित हुए थे। इनमें अधिकांश पूर्वी उत्तर प्रदेश और झारखंड के हैं। तो सिर्फ चौंतीस सौ पिछली बार सेलेक्ट हुए थे। देखते हैं इस बार क्या आंकड़ा होगा। सोलह हजार पद हैं, इसमें से देखते हैं कितने लोग यहाँ पर फाइट करेंगे। हालांकि अच्छा मौका है, आ, पेपर भी इसका ठीक ठाक आएगा, मतलब अगर आपको इंग्लिश भी बहुत ज़्यादा नहीं आती है तब भी काम चल जाएगा। बहुत सारे लोग इंग्लिश और संस्कृत से डरते हैं, तो यहाँ पर आपको हिंदी लैंग्वेज वाले पेपर में सॉल्व करना होगा। बाकी चीज़ें वही हैं जो आप नॉर्मली पढ़ते हैं, करंट अफेयर्स हो गया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, पर्यावरण हो गया, साइंस हो गया, तो वही चीज़ें आपको पढ़नी है। उम्मीद करते हैं चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पर ये खबर थी आप तक पहुंचाना कि शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कितने हुए हैं और अन्य स्टेट के कितने कैंडिडेट को यहाँ पर मौका मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही। ऐसी महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा।